आज में लेकर आई हूँ आपके लिए चार्ज राइकी ऐसी रेस्पीस जिने बरसाथ के सीजन में आप बनाकर इंजॉय कर सकते हैं बहुत ही बढ़िया लगती है खाने में और बहुत ही आराम से बन करिये तयार हो जाती हैं आप भी एक बार इस तरीकी से इन सभी रेस्पीस तो यहां पर मैंने ओईल लिया है और इसमें एक प्याज को डाल दिया है बारिक टुड़ों में कट करके इसे दो मिनिट के लिए भून लेंगे लो फ्लेम पर भूनना है और इसी तरीके से मैंने इसे भून लिया है इसमें एक चमच भरकर मैंने बारिक कटी शिम्ला मिच भी डाल दी है इसे भी हलका सब चलाएंगे और इसके बाद में टमाटर डाल रही हूं तो एक टमाटर को मैं डाल रही हूं इस तरीके से आप जरूर बना कर देखीगा इस नास्ते को तो इसमें नमक भी डाल दिया है धनिया पॉडर डाला है साथ ही में एक छुटा चम्मच क मैंने पका लिए秘। जो मारा मसाला है वो पकर तयार हो गया है अब इसमें आलू और मटर को मैं उबाल कर रखा हुआ था में डाल दया बाजी बना कर तयार की, इसे except में अनके कॉर्णर को cutu को आप ये नास्तर बनाना चाहते हैं उतनी ब्रेड ले सकते हैं तो मैंने यहाँ पर 5 ब्रेड ले है और उन्हें ready कर लेते हैं इनके corners को cut कर देना इस तरीके से उसके बाद जो ब्रेड है उसे हलका सा बेल लेंगे हम बेल की help से इस तरीके से ताकि जो ब्रेड है तो इसी fat हो ज है इसमें थोड़ा से नमक डाल देता है तो ठीज के üstडि इसके वाइन पसटा से लसके आ उसके साथ में चाले जो कर्यार कर दिए हैं लिटि लगाएंगे उसके बार चीज में लगाई है आप चाहएंगे Chinese गृण पनीर का इस्तमाल कर सकते हैं लेकिन चीज से बना हुआ जो आश्था है बच्छों को बहुत जाधा पसंद आता है तो मैंने इसमें चीज लगाई है बिल्कुल अपशनल है यह आप चाहिए तो चीज पनीर को सिल कर सकते हैं इस तरीके से रोल कर लेंगे और आपको और चिप कवर करने के लिए मैंने से पारिक वाले लिया दिए चहिए ब्रेट से गुमाते हैं जो यह कवर कर करना है इसके दोनों साइडिके से तरीके से अच्छे से कवर कर लेंगे सवयियों से अगर आपको ज़र् realities हो तो थोड़ा सा जो हमने घूल बनाया ऐसे भी लगा सकते हैं इसके कॉर्णनर्स पर साइडों में तो सभी को हमने इसी तरीके तैयार कर लिया अब इने फ्राई करने लिए चलते हैं तो ऑईल को मैंने पहले ही करम होने के लिए रख दिया था फ्लेम को लो मीडियम करना है और हाई भी नहीं करना है लो मीडियम इस पर इसे फ्राई करेंगे ताइकि जो हमारा नास्ता है बढ़िया से पक जाए और क्रिस्पी कुरुकुरा हो जाए आलू जो हमने स्टपिंग तयार की थी वह तो हमाई पकी हुई थी तो सिर्फ बार से इसे पकाना है इसे चार से पांच मिनट लग जाते हैं क्रिस्पी कुरुकुरा होने में तो तयार हो गया है जो हमारा नास्ता से निकालेंगे और सर्फ करेंगे इसे आप चाहिए तो ट्रमेटो सॉस के साथ सब कर सकते हैं तो बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो रोटियां ली हैं जो की रात की बची हुई है आप चाहिए तो फ्रेश रोटी से भी इस तरीकी से इस रैस्पी को बना सकते हैं तो मैंने यहाँ पर दो रोटियों का इस्तमाल किया है इन्हें कट कर लेते हैं तो इन्हें मैं सिजर से कट कर रही हूं आप चाहिए तो नाइप की हल्प से इन्हें कट कर करने हैं आप जितना नास्ता बना चाहते हैं इसके साथ से कट कर लें तो सब्सक्राइब यहां कंट कर लेते हैं विस तरीके से तयार हो गई है इसमें नाल fünf killing डाले। आदा चुटा चमाच मैने इसी के साथ में नमक भी डाला देंगे मैने मßाले मिनने वाले मसालों का है एंहैं इन्हें अच्छे से दोटिकां अधर को पाने 有क Dingeon में जानवा एस पर या से ढ़ेसे प fino मसाले खेंगे मकणmee किस्पी और कुरकुरा बनकर तयार होने वाला है तो इस पर थोड़ा सा हम आटा भी छिड़क लेते हैं ताकि हमारे नाश्ते में आराम से चिपक जाए तो यहां पर मैंने ग्यहों को आटा ही लिया है एक से दो चमच हमने आटा लिया है इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और से साइड में रखेंगे इसकी स्टफिंग त्यार कर लेते हैं यहां पर मैंने तीन उगले वे आलू लिये हैं मीडियम साइज के अब इसमें भी हम बागी की चीज़े आड़ कर लेते हैं तो यहां पर एक छोड़ा चमच मैंने लेसुन लिया आए बारी कटावा आप नहीं खाते हैं तो skip कर सकते हैं एक medium size के प्याज को cut करके डाल देंगे साथी में धनिया पत्ति मैंने इसमें एड़ किया है नमक डालेंगे टेस्ट के मैंने डालना चाहते हैं तो एक निवो के रसको मैंने इसमें डाला है आप जितना खटा पसंद करते हैं उसकी हिजाब से आप डाल सकते हैं अब दो चमच इसमें हम ग्याओं को आटा डाल देते हैं ताकि बढ़िया से बाइंड हो जाए जो हमारे आलू है इन सभी को अच्छ बनकर तयार होता है लेफट और रोटी से आप ज़रूर बना कर देखिएगा आपको बहुत जादा पसंद आएगा और घर में मिल जाने माले चीजों से इसे हमने बना कर तयार किया है कोई भी ऐसी चीज नहीं है इसे आपको बाहर से लाना पड़े तो यहाँ पर मैंने दो बना कर तयार की है टिकियां उन्हें भी लेंगे और घुल में डिप करते जाएंगे रोटी से कवर कर लेंगे तो इस तरीके से घुल में इन्हें डिप करेंगे जिसे की रोटियां है इस पर बड़े ही आराम से चिपक जाती है इस तरीके से अच्छे से इस पर चिपका ले करेंगे रोटी का भी इस्तमाद यहां पर हो जाएगा तो सब्सक्राइब को लो मीडियम करेंगे और इन्हें फ्राई करेंगे फ्लेम को हाई नहीं करना है लो मीडियम पर इन्हें अ... गुल्वन ब्राउन हो जाए तब तक तर बढ़ेंगे इसे तरेके से उल्लट करते रहेंगे इन्हें अच्छ से गॉल्डन ब्राउन होने देना है यह लोम सीराज हो हाय करेंगे फ्लेम को लो मीडियम ही रक्टी सबसेता बसे दो अब वह साथरे कर लेते हैं जब हमनी ब के पीसे हैं यह तयार हो चुके हैं इन्हें हम निकाल लेते हैं और इसी तरीके से बाकियों को भी हम तयार कर लेते हैं तो बहुत ही बढ़िया जो हमारा नास्ता है बनकर तयार हुआ है आप देख सकते हैं कितना बढ़िया दिखाई दे रहा है बाहर से बहुत ही ज़्यादा आ है क्रिश्पी और अंदर से बिल्कुल सुट मोलायम बनकर तयार होता है, तो सब यासे हमने तयार कर लिया है, और इनसे सर्फ कर लेते हैं, इस तरीके से आप जरूच सरूच के साथ आपeredगे नेखे कर छाहे हैं, तो अधा कब दही में डाल रही हूँ भूत जखता दही नहीं होना चाहिए मैंने इसमें दही को डालकर mix कर लिया है हलका सा से mix कर लेंगे ताकि दही और सूजी जो है वो अच्छे से mix हो जाए इसमें थोड़ा सा पाई डालेंगे पानी इसमें बहुत ज्यादा नहीं डालना है जो हमारा है तो यहां पर मैंने एक छोटे साइज के प्याज को कट करके डाल दिया प्याज बढ़ाना चाहिए तो बढ़ा सकते हैं इसी के साथ में एक से दो हरी मिर्चे हम इसमें डालेंगे बढ़िया तीखे पन के लिए और टैंगे इसके लिए साथी में अधरक बने डाली है आदा इसे मिक्स करेंगे तो हाथों से से मिक्स करेंगे ताकि हमें पता चल सके कि हमारा मिक्षर है किस तरीके से रेडी हुआ है क्योंकि हमें ज्यादा पत्ला नहीं करना है हाथों से हमें इस शेप देनी है तो इस तरीके से बिल्कुल थोड़े से पानी के आवशक्ता है इसमें जाहिए खाने वाला ढाला है इसे जो हमारे यह बड़े है बहुत ज्यादा सोम पढ़ेंगे अंदर से और बढ़या फुल Programm कर लेते हैं इसकी जीगा आजा छुट छब抵च आनलम फूट का बái कर सकता है हाथों को दोने के बहुत ज्यादा पतला होगा चाइए प्रो मीक्ष्यम को तयार कि आप बनाते शाइंगे टालते जाएंगे मैंने पहले गरम होने के लॉल turn mr suffering टाकि अंक बनाते जाएंगे यह रखा तो Edit वना यह जो हमारे बड़े हैं उपर से color ले लेंगे और अंदर से पक नहीं पाएंगे तो ध्यान रखेगा लो-मी्डियम रखना और लो-मीडियम इसी तरीके से उलट П्लेट करते हो अच्छे से फ्राई कर लेंगे वह काफी अच्छ दिए पूर्फि संवर लेडा हैं यह निकाल लेते हैं बहुत ही बढ़िया यह हमारे बड़े हैं बनकर तयार होते हैं इसे साउथ इदिन, टमाड़े चथ definite या ना有ूरी चथ साथ या फिर सांबर के साथ स्वाव कर सकते हैं फिर इसी तरही के से भी चाही साथं इंज़ॉय क हैं और सकते हैं इस तरीके से भी बहुत ही बढ़े हाँ बढ़ मोड़े हैं बनकर तयार होते हैं अंदर से काफी जाले दार बनते हैं और पहुत जादा स्ट्रेश्य लगते हैं खाने में एक बार जरू बना कर देखेगा कि ऐमदें यहां पर एक कडायि लिया इसमें थोड़ा सा ओइल डालेंगे उसके बाद जैसे मिलःग्रम होगा इसमें हम जीरे क से ख्रैकल होने देंगे उसके बाइज में प्याज डाला है साती में हरीमेज डाली है साथ दो बड़े चमच मैंने कटacia करके गाजा डाल दी है काज ओन दें आप बगार से इस तरीक इसे पून लेते हैं आप चाये तो इसमें और भी सबजी पराइब कर सकते हैं जो यको पसंद तो व्हार belong starts टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल सकते हैं आदफा चुटे चमच में इसमें लाल मीच ऑड़र डाला है एक मैंने आलू लिया है कद दूकस करके और इसे एच्छे से वाउच करके रखा है इसे भी इसमें आड करेंगे आलू को इस तरीकी से बारीक ही कद दूकस करना है और अब कप मैंने पाई लिया था तो आधा कप सूजी डाले और इसे पका लेते हैं फ्लेम को बिल्कुल रखेंगे लो फ्लेम पर इसे पकाना है ताकि इसमें कोई गांटी गुटली ना बने और यह जो हमारा डो है बढ़ी ऐसे पकर तयार हो फाई पर आप पकाएंगे तो बहुत ज करीपते और धनियापती डाल रही हूं और तो इसमें यहां थारिक नाष्टा बनाने में इसा इस तरीके से फैला दिया था था कि यह थंडा हो जाए जब हात लगाने लाएक हो जाये तब इसे अच्यसे नीड करेंगे और मुसल्हों सलकर इसका डोतियार करें यह थोड़ा इस तरीके से आप इस नास्ते को ज़रूर बना कर देखें कि अब बहुत ज़्यादा बढ़िया बनता है खाने में और यह बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तयार होता है बच्चों को आप लंच बक्स में बना कर दे सकते हैं इसे इसे इस तरीके से हम लेंगे और अपनी मन पसंद कि कोई भी शेप इसे दे सकते हैं तो इसी तरीके सबीकम तयार कर लेंगे बहुत ज़्यादा बढ़िया नाश्ता बनके हमारा तयार होने वाला है इसे आप किसी भी चटनी के साथ इन्जॉय कर सकते हैं आप मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि यह भील भर जाता है ध्यान रखिएगा फ्लिम को मीडियम हाई ही रखना है और जितने पीसे आपके कड़ाई में आजाए उतने ही डालने हैं बहुत ज्यादा नहीं डालने हैं वरना यह आपस में च्पकर भी तूट सकते हैं तो मैंने यहां पर 5-6 पीसे में डाले हैं और इन इ इने हाफ रखने के बाद डबाने के बाद बहुत जादा कृश्पी कुरकुरा बनजाता है मैं इसी तरह कर रही हूँ और इसे निकाल लेते हैं यहां पर इस अभी नाश्टी के पीसे जो हमारे हैं अच्छे से फ्राई हो चुके हैं निसी निकाल करम साइड में रख देते है तो आप देख सकते हैं कितना बढ़िया जो हमारा नास्ता है बनकर तयार हुआ उपर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट मुलाएं बनकर तयार होता है तो आप भी इस तरीके से इस नास्ते की रेस्पी को जरूर ट्राइ कीजिएगा आशा करती हूं कि आज की सभी बनेवा चलिए मिलती हूं अपनी अगली वीजियो में तब तक के लिए नमस्कार खुश रहिए खाते रहिए